तो ये की है टाटा की, और ये जो टाटा की की है ये है टाटा के टियागो की की, जिसका डिलीवरी वीडियो आपने कुछ दिन पहले हमारे चैनल पर देखा था। ये Tata tiago का सबसे टॉप मॉडल यानी कि XZ plus है और ये मैनुअल पर अवेलेबल है, यानी कि इस कार को मैनुअल पर लिया गया है जो मेरे दोस्त ने लिया है। और आज इसका डिटेल रिव्यू हम आप सभी लोगों के लिए करने वाले हैं, जिसका काफ़ी ज़्यादा कमेंट भी आ चुका है, तो आपको अब और ज़्यादा वेट नहीं करना है। दोस्तों इसका जो ऑन रोड प्राइस यहाँ पर पड़ा है वो सात लाख पैंसठ हज़ार से सत्तर हज़ार के आसपास पड़ी है और आपके एरिया पर थोड़ा सा प्राइस आगे पीछे हो सकता है, तो इस बात का ध्यान देना। ये Tata tiago का फर्स्ट जनरेशन फेसलिफ्ट वर्जन आप देख रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले फ्रंट में देखिए तो यहाँ पर टाटा की लोगो देखने को मिलती है क्रोम फिनिश के साथ में, जिसके साइड्स पर आपको टाटा की टिपिकल ग्रिल देखने को मिलेगी, जो डेफिनेटली आपको टाटा की कारों की याद जरूर करवा देगी। बाकी बात करें इस कार के हेडलाइट की, तो यहाँ पर प्रोजेक्टर हेडलाइट दिया गया है, लेकिन वो भी हैलोजन बल्ब वाली ही दी गई है, ना कि एलईडी फिटेड। बाकी यहाँ पर आप सभी लोगों को जो हाई बीम है वो हैलोजन पर मिलती है और यहाँ पर बल्ब वाली इंडिकेटर दी गई है, जो कि सबसे पहले तो कार को ऑन करते वक्त भी जलती है। ये रही इस कार की बल्ब वाली फॉग लाइट और ये रहा इसका डीआरएल। और कुल मिलाकर इस कार की लुक कुछ इस तरीके की देखने को मिलती है, जो कि कहीं ना कहीं आपको टाटा के एल्ट्रोज वाली फील डेफिनेटली करवाने वाली है, एल्ट्रोज वाली याद भी करेगी। इसका डीआरएल, ये इग्निशन लाइट और ये रहा इसका लो बीम, साथ में हाई बीम भी ठीक ठाक ही दी गई है। तो भाई आपको लाइटिंग ठीक ठाक मिलेगी, बट भाई यहाँ पर आप एलईडी लगाने के बारे में सोच सकते हैं, क्योंकि हाई जो हाईवे है वहाँ पर आपको लाइटिंग की थोड़ी सी कमी हो सकती है। इसका हम टेस्ट एक बार ज़रूर से करेंगे, आपको ज़रूर से दिखाएंगे, बट उसमें थोड़ा सा वक्त लग सकता है। अब यहाँ पर आप बात करते हैं इसका कि ऊपर, तो ऊपर में सबसे पहले इसके फ्रंट में देखिए तो भाई ये रहा बोनट और ये रहा इसका डबल वाइपर। तो डबल जो वाइपर दिया गया ना वो रेन सेंसिंग वाइपर है, तो भाई पानी के टाइम पर आपको वाइपर पर कंट्रोल करने की ज़रूरत नहीं है। ये रहा इसका सेपरेटली वॉशर, यानी कि आपको यहाँ पर दोनों ही साइड पर राइट और लेफ्ट वॉशर अलग-अलग मिलता है, तो इसके कारण आपको काफ़ी अच्छी वाली क्लीनिंग भी देखने को मिल जाएगी और आपको अलग-अलग एडजस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये रहा इसका electrically adjustable O R B M, जिसमें इंडिकेटर भी फिटेड है और भाई कार को अनलॉक करती है अनफोल्ड हो जाती है और लॉक करती है फोल्ड हो जाती है, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। बात करते हैं इस कार के टायर्स की, तो भाई यहाँ पर आपको एलॉय व्हील दिया गया है, लेकिन भाई केवल XZ plus पर एलॉय व्हील है, उसके जस्ट नीचे में आपको रिम व्हील देखने को मिलती है व्हील कवर के साथ में। यहाँ पर टायर प्रोफाइल देखा जाए तो one seventy five by sixty R fifteen inch के टायर्स हैं, जो कि डबल टोन एलॉय व्हील के साथ आती है। लेकिन भाई यहाँ पर आपको अगर स्टेपनी की बात की जाए तो भाई स्टेपनी आपको एलॉय व्हील नहीं मिलेगी, बल्कि रिम व्हील दिया जाता है। तो भाई आपको स्टेपनी के मामले में सोचना पड़ेगा, क्योंकि स्टेपनी पर आपको रिम व्हील दिया गया है। कुल मिला के साइड लुक कुछ इस तरीके की देखने को मिलती है, जो आप सब लोगों के सामने बिल्कुल एक हैचबैक की साइड, भाई डेफिनेटली एक हैचबैक है तो हैचबैक की तरह तो दिखेगी ही ना।
अब बात करते हैं इस कार के डोर हैंडल की, तो डोर हैंडल पर आपको क्रोम की फिनिशिंग देखने को मिलती है जो आप सब लोगों को सामने है। काफ़ी अच्छी फिनिशिंग लगती है भाई, एक प्रीमियम वाला फील भी देती है आप सभी लोगों को। पूरी तरह से कीलेस एंट्री तो नहीं है, बट हाँ काफ़ी अच्छी वाली फील आपको आ जाएगी इस कार पर। रियर प्रोफाइल कहीं ना कहीं आपको सुजुकी के सेलेरो से मिलती जुलती देखने को मिलेगी, लेकिन भाई सुजुकी सेलेरो है इसकी बिल्ड क्वालिटी में ज़मीन आसमान का फ़र्क है जो आप काफ़ी अच्छे से जानते हैं। ये रहा इसका स्टॉप लैम्प्स और इस जो राइट और लेफ्ट साइड पर आपको लगेगा एसेसरी है, बट ये कंपनी फिटेड है और मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा। ग्लोसी फिनिश के साथ में ब्लैक कलर मतलब काफ़ी अच्छी है। ये रहा इसका रियर का वाइपर और ये रहा रियर वाइपर का वॉशर, मतलब भाई इसकी रियर वाइपर पर भी वॉशर दिया गया। और साथ में इसकी जो डिफोगर है उसकी जो लाइनिंग है वो जिसको डिजाइन दी गई है वो डिज़ाइन मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी है। टाटा की लोगो, टियागो की बैजिंग और बूट को खोलने के लिए की, और नीचे की साइड आपको दिया गया है रियर का कैमरा जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी का ही दिया गया है। इसके यहाँ पर आपको सिल्वर कलर की फिनिशिंग भी देखने को मिल जाएगी। भाई यहाँ पर कोई भी हैंडल नहीं दिया गया है खोलने के लिए, जो कि मुझे पर्सनली बुरी लगी है। आपको हाइलोजन फिटेड टेलम्स देखने को मिलती है जो कि इस सेगमेंट पर I think so कि एलईडी होना चाहिए था, बट नहीं है। अब बूट को थोड़ा सा खोल कर देख लेते हैं भाई बूट पर कितनी स्पेस दी गई है। तो भाई बूट की स्पेस तो मुझे डेफिनेटली याद नहीं है थोड़ी पूरी, तो बट मैं यहाँ पर लिख दूंगा, आप सब लोग देख सकते हैं। यहाँ पर आप सब लोगों को हुक भी नहीं मिलता भाई, यहाँ पर हुक होना चाहिए था इसके पार्सल ट्रे पर, बट पार्सल ट्रे पर हुक नहीं दिया गया। ये रहा इसका टायर पर हवा भरने के लिए एक मशीन जो कि कंपनी फिटेड है और मतलब भाई कंपनी की तरफ से दिया जाता है एसेसरीज पर, बट यहाँ पर किसके कोई भी पैसे नहीं लिए जाते, जो मेरे ख्याल से सभी कंपनीज को देना चाहिए। हवा भरने के लिए भाई अपना सेपरेटली मशीन जो वो कार पर देना चाहिए था, ताकि कहीं भी अदरवाइज़ कोई भी जगह पर आपको परेशानी ना हो। यहाँ पर डोर हैंडल दिया गया है, मतलब भाई बोट को बंद करने के लिए हैंडल्स दिया गया है। और अब थोड़ी सी साइड लुक भी आप ले लीजिए, उसके बाद बात करेंगे इस कार के अंदर की। तो साइड प्रोफाइल कुछ इस तरीके की है और छोटी सी कार है, तो भाई अगर आपकी जगह कम है, आपकी आपकी पार्किंग स्पेस कम है, तो भी आप इस कार को ले सकते हैं, काफ़ी आसानी से फिट हो जाएगी। 3.7 मीटर के आसपास की लेंथ इस कार की दी गई है, जो कि नॉर्मली सभी हैचबैक की जो लेंथ है वो इतनी ही रहती है। बात करते हैं इस कार के अंदर की, तो सबसे पहले डोर को ओपन करते हैं और डोर की बात कर लेते हैं ना। तो डोर की तरफ आप देखिए तो भाई डोर कुछ इस तरीके का दिया गया है कि प्रीमियम शेप वाली फील भाई डेफिनेटली आएगी। डबल टोन दिया गया है, क्रीमी वाइट और ब्लैक कलर के फिनिश के साथ में पूरा इंटीरियर भी सेम डबल टोन दिया गया है। यहाँ पर आपको ड्राइवर, ड्राइवर साइड पर पिंच कंट्रोल्स मिल जाएंगे और वन टच डाउन इसकी ड्राइवर साइड की विंडो दी गई है, तो ये भी मुझे अच्छी लगी, बट सभी विंडो होते तो ये ज़्यादा बेटर होता, बट कोई बात नहीं भाई, एक विंडो तो है ना, एक विंडो से हम काम चला लेंगे। बाकी इसकी electrically adjustable O R B M, जिसको आप राइट और लेफ्ट दोनों ही साइड पर इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हैं, जो कि आपको एक अच्छा वाले मतलब एक फीचर, एक ऐसा फीचर जो आपको काफ़ी ज़्यादा काम आएगी, वह डेली लाइफ में ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा यूज भी होता है और ये अच्छा भी लगता है। और यहाँ पर आपको दी गई है हारमन कंपनी की तरफ से आने वाली स्पीकर्स, जो कि कुल मिलाकर पूरा कार पर चार स्पीकर्स और चार ट्वीटर्स दी गई है। छोटा सा बोतल होल्डर दिया गया है, जिसमें ज़्यादा सामान तो आप नहीं रख, मतलब ज़्यादा बड़ा बोतल तो नहीं डाल सकते।
बात करते हैं इस कार के इंटीरियर की, तो ड्यूअल टोन इंटीरियर दिया गया है। कुल मिलाकर इस तरीके की इंटीरियर है जहाँ पर आपको ऊपर की तरफ ब्लैक और नीचे की तरफ क्रीमी व्हाइट कलर दिया गया है। ग्लॉसी फिनिश के साथ में आने वाली इसकी एसी वेंट और एयर वेंट यहाँ पर, और ये रहा इसका छोटा सा ट्विटर फ्रंट की साइड पर दो ट्विटर्स दी गई है। बाकी सेंटर पर 8 इंच की टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिलती है जो कि काफ़ी ज़्यादा हाईटेक और यहाँ आई आर ए जो कि टाटा की कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी को दर्शाता है। यहाँ पर आप सभी लोगों को टाइम वगैरह काफ़ी सारी चीज़ें देखने मिल, को मिल जाएगी इसकी टच स्क्रीन पर। और इसकी जो टच स्क्रीन वो एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले के साथ आती है। स्टीयरिंग पर कुछ कंट्रोल्स मिल जाएंगे, कॉल वगैरह के कंट्रोल्स आप स्टीयरिंग से ही देख सकते हैं अपने का मोबाइल को कंट्रोल करने के बाद। लेकिन एक प्रॉब्लम है कि भाई इसकी एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले जो है वो वायरलेस नहीं है। आ, इसकी यू एस बी से आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं और अपने मज़ा ले सकते हैं। बाकी यहाँ पर पार्क असिस्ट दिया गया है, तो भाई बिना रिवर्स गियर डाले ही आप इसकी रियर कैमरा को ओपन कर सकते हैं। ब्राइटनेस थोड़ी सी मुझे कम लगी है, I think कि सेटिंग से ये एडजस्ट हो जाए, बट वो तो भाई देखना होगा, बट ठीक है। और टच स्क्रीन काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स भी दिया गया है, लेगीनेस आपको फील नहीं होगी। बट थोड़ा सा मुझे एक चीज़ देखने को मिली थी जो मैं आपको शॉर्ट में बताऊंगा। इसकी जो टच स्क्रीन वो एक बार के लिए हैंग हुई थी, जो मैं आपको डेफिनेटली बताऊँगा इस वीडियो के बाद। इसके नीचे कुछ कंट्रोल्स देखने को मिलती है और वहाँ पर कुछ बटन्स भी दिए गए हैं जिसको आप अपने हिसाब से एडजस्ट करवा सकते हैं, कुछ अगर आपको लगवाना है। यहाँ पर आपको मिलती है ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल जो कि इस सेगमेंट पर होना भी चाहिए, लेकिन इसका केवल टॉप मॉडल पर है। आपको 12 वोल्ट की charging socket, USB charging socket और ऑक्स की इनपुट वगैरह दी गई है। यहाँ पर नीचे के साइड थोड़ा सा स्टोरेज भी दिया गया है। और यहाँ पर रही ये रही इसकी आई आर वी एम यानी कि इंटीरियर रियर व्यू मिरर, जिसको आप एडजस्ट भी कर सकते हैं अपने हाइट के अकॉर्डिंग। बाकी यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर थोड़ा सा स्टोरेज दिया गया है ड्राइवर साइड पर, जहाँ पर थोड़ा सा थोड़ा बहुत अपना मोबाइल वगैरह कुछ रख सकते हैं। यहाँ पर ये रहा इसका की, जहाँ पर बूट लॉक अनलॉक दिया गया है और हेडलाइट को जलाने के लिए दिया गया है। ये रही इसकी multi function steering wheel. Left side पर आपको टच स्क्रीन के कंट्रोल्स और राइट साइड पर नीट एंड क्लीन मतलब भाई हॉर्न के कंट्रोल्स देखने को मिलेंगे। बीच पर टाटा की लोगो ग्लोसी फिनिश के साथ में दी गई है नीचे की साइड। और इसकी जो लेदर फिनिशिंग दिख रही है ना, वो भाई लेदर फिनिशिंग इसको एसेसरी पर लगाया गया है, ना कि कंपनी फिटेड दिया गया है। और अब बात करते हैं इसके फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, जो इस सेगमेंट पर भाई सभी कंपनीज को देना चाहिए, लेकिन भाई सभी कंपनीज नहीं देती है, खासकर सुजुकी नहीं देती है। यहाँ पर आपको बीच पर टेपटेड डिस्प्ले दिया गया है, वो भी भाई कलरफुल दिया गया है, तो इसके कारण आपको बिल्कुल भी बोर वाला फील नहीं आएगा इस कार को चलाते वक्त। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको सभी चीज़ों के कंट्रोल्स देखने को मिलेंगे। मतलब भाई यहाँ पर आप सभी लोगों को जो इसकी टेपटेड डिस्प्ले वो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, जिसमें वो trip A, trip B, odometer, average fuel की और भी काफ़ी चीज़ों चीज़ें दिखती है। वार्निंग लाइट्स वगैरह भी इसके टेपटेड डिस्प्ले में और उसके दोनों ही साइड्स पर देखने को मिल जाएगी। बाकी अगर आप देखें तो लेफ्ट साइड पर आपको आरपीएम के कंट्रोल्स देखने को मतलब आरपीएम दिख जाएगी और राइट साइड पर आपको मिलेगी कूलेंट और नीचे की तरफ है फ्यूल की, फ्यूल गेज दिख जाएगा भाई आपकी कार में कितना फ्यूल दिया गया है।
बाकी दोनों ही साइड्स पर आपको जिस तरीके से दी जाती है उसी तरीके से वाइपर और एक तरफ की हेडलाइट कंट्रोल दी जाती है। यहाँ पर आपको ये रहा सन वाइजर, जहाँ पर आपको वैनिटी मिरर नहीं देखने को मिलती है। भाई वैनिटी मिरर होना चाहिए था, आई थिंक सो होना चाहिए था, जो कि केवल लेफ्ट साइड पर दिया गया है, राइट साइड पर वैनिटी मिरर नहीं दिया गया, मतलब भाई ड्राइवर को खुद को नहीं देखना है। ये रहा इसका वॉइस कंट्रोल के लिए माइक या फिर कॉल वगैरह के लिए माइक दिया गया, केवल ड्राइवर साइड पर दिया गया है, सेंटर पर दिया जाता तो भाई को ड्राइवर भी इसका लाभ उठा सकता था, बाकी नहीं दिया गया तो भाई क्या ही कर सकते हैं। बाकी ये रहा इसका फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्टोरेज देखने को मिलती है। आगे की तरफ भी थोड़ा सा स्टोरेज है, यहाँ भी थोड़ा सा स्टोरेज है, मैनुअल हैंड ब्रेक दिया गया है, पीछे की तरफ थोड़ा सा और स्टोरेज दिया गया है। तो कुल मिलाकर आपको वो सभी चीज़ें दी गई है जो कि ये कार पर होनी चाहिए थी। और अब बात करते हैं इसके को ड्राइवर साइड के डोर की। तो चलिए को ड्राइवर साइड के डोर को खोल लेते हैं। तो भाई यहाँ पर आपको मिलती है छोटा सा बोतल होल्डर, विंडो के कंट्रोल्स, ग्लोसी फिनिश के साथ में डोर हैंडल दिया गया है और बाकी नीचे की तरफ हारमन वाला स्पीकर्स दिया गया है। बाकी कुछ खास नहीं है, बिल्कुल सेम ही डोर दिया गया है। बाकी जो यहाँ पर सीट दे दिख रही है भाई, यहाँ पर सीट कवर लगाया गया है, ना कि सीट ओरिजिनल सीट नहीं है, तो ये चीज़ आप ध्यान देनी है। बाकी यहाँ पर जिसकी जो हेडरेस्ट है वो एडजस्ट आप कर सकते हैं, लेकिन केवल ड्राइवर और को ड्राइवर के लिए। पीछे की सीटों के लिए जो इसकी जो हेडरेस्ट है वो एडजस्टेबल नहीं दिया गया है। और बाकी अगर देखा जाए तो यहाँ पर ये रहा इसका लाइटिंग जो कि एलईडी फिटेड है, जो छोटा छोटा सा चीज़ है बट अच्छा ही लगा भाई, एलईडी फिटेड होना चाहिए था। आ, ड्रा, को ड्राइवर साइड को छोड़कर बाकी सभी जगहों पर आपको डोर हैंडल मिल जाएंगे, मतलब भाई हैंडल्स मिल जाती है पकड़ने के लिए। और रियर की डोर को देखा जाए तो रियर के डोर कुछ इस तरीके की बिल्कुल सिंपल सी है, छोटा सा बोतल होल्डर, विंडो के कंट्रोल्स और ग्लोसी फिनिश के साथ में आने वाली डोर हैंडल। ये रहा चाइल्ड सेफ्टी लॉक और बाकी कुल मिलाकर जो फिनिशिंग हो बाकी काफ़ी हद तक ठीक ठाक ही है। रियर की डोर पर आपको ट्विटर और स्पीकर्स दोनों ही साइड मिल जाएगी, तो भाई आपको साउंड क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त वाली मिल जाएगी। ये लॉक अनलॉक और डोर हैंडल भाई क्रोम फिनिश के साथ में अच्छी लग रही है। बॉटल होल्डर छोटा सा दिया गया है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। ये रहा इसका विंडो के कंट्रोल्स और कुल मिलाकर सीट और नीचे की तरफ आप सभी लोग देख ही सकते हैं स्पेस काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त वाला दिया गया है, तो भाई आपको स्पेस की कमी बिल्कुल भी नहीं होने वाली है। लेकिन रियर पर जो कमी होने वाली है ना वो मैं आपको वीडियो में आगे ज़रूर से बता दूंगा। यहाँ पर आपको रियर की जो सीट्स है वो एडजस्टेबल नहीं दिया गया है और ना ही यहाँ पर पीछे की तरफ आर्मरेस्ट दिया गया है। भाई दो चीज़ें मिसिंग है जो कि दो चीज़ें इसकी टॉप मॉडल पर डेफिनेटली होना चाहिए था। एक तो इसकी हेडरेस्ट और दूसरी इसकी आर्मरेस्ट, दोनों ही चीज़ें मिसिंग है, दोनों ही चीज़ें होनी चाहिए थी, डेफिनेटली होनी चाहिए थी। पीछे की तरफ छोटा छोटा थोड़ा सा स्टोरेज दिया गया और ये रहा सबसे कमी वाला चीज़ जहाँ पर रियर एसी वेंट मिसिंग है और रियर की चार्जिंग सॉकेट मिसिंग। भाई चार्जिंग सॉकेट आदमी काम चला ले, लेकिन रियर एसी वेंट तो होना चाहिए था जो कि मिसिंग है। तो भाई ये चीज़ें कुछ रही Tata tiago. और ये रहा इसका डोर हैंडल पीछे का, मतलब भाई हैंडल दिया गया है भाई, मतलब ड्राइवर को छोड़कर सभी जगह हैंडल दिया गया है जो कि ठीक ठाक है, वो उसमें कोई कमी तरह की नहीं लगी है। और अब मुझे एक चीज़ जो लगी है वो मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर दोस्तों, यहाँ आप सब लोगों को मिलती है हाइट एडजस्टेबल, जो कि केवल इसके XZ plus वेरिएंट पर ही दिया गया था, जिस कारण से इस वेरिएंट को लिया गया है। मतलब भाई XZ plus में काफ़ी सारी चीज़ों को ऐड किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी हाइट को भी आप एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन केवल ड्राइवर सीट के लिए। को ड्राइवर पर आप हाइट को एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। बाकी सीट को रिक्लाइनिंग कर सकते हैं, आगे पीछे करने के लिए भी वो भी चीज़ें आगे इसकी साइड दी गई है। तो भाई मतलब यहाँ पर कोई भी किसी भी तरह की चीज़ों की कमी नहीं है। यहाँ पर से आप इसके सीट को आगे पीछे कर सकते हैं। तो मैं मतलब कुल मिलाकर कार काफ़ी ज़बरदस्त है और इस सेगमेंट पर भाई इससे बेहतरीन कार आपको शायद ना मिले। हम इसके इंजन की थोड़ी सी बात कर लें तो इंजन की तरफ आते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले इसको खोल लेते हैं। भाई इसकी जो टाटा की जो बूट है ना वो काफ़ी ज़्यादा भारी भरकम, मतलब थोड़ा सा वजनदार लगता है। और भाई लगता है कि भाई आप जिस कार को चला रहे हैं उसकी बिल्ड काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। बाकी ये इसकी 1.2 लीटर की नेचुरल पेट्रोल इंजन, जिसकी पावर, माइलेज और सभी चीज़ें आपको डिस्प्ले पर नज़र आ रही होगी। एक साइड की बैटरी लगाई गई है, कूलेंट की कंट्रोल्स फ्रंट की साइड दी गई है और बाकी कुल मिलाकर इंजन को ठीक ठाक ही दिए गए। बट भाई थोड़ा सा और आ, पैक रहता तो ज़्यादा बेटर लगता है, बट कोई बात नहीं भाई, 1.2 लीटर के पेट्रोल इंजन के लिए इतना तो हम बर्दाश्त कर ही सकते हैं। ज़्यादा महंगी कार नहीं है तो इतना तो चलता ही है ना। अब ठीक ठाक है, इंजन में कोई भी तरह की कमी नहीं है, पावर की कमी आपको बिल्कुल भी नहीं होने वाली है। थोड़ा सा ज़्यादा जोर से आपको इसके बूट को लगाना होगा तभी लगेगी। तो गाइज़ ये रही Tata Tiago XZ plus variant की डिटेल रिव्यू। आप सब लोगों को वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना। अगर आपको कोई भी तरह का डाउट हो तो आप जरूर से कमेंट कीजिएगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। ऐसे ही कमाल की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाते हुए जाना। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।